Very very good morning to all of you dear student. Probability पे लास्ट क्लास में एग्जांपल नंबर एट पर थे हम, जेके ठकराल से टॉपिक को हम कवर कर रहे हैं। आइए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है two person A and B throw three dice, three dice throw करते हैं। ए भी अपने लेवल पे थ्री डाइस थ्रो करता है एंड बी भी अपने लेवल पे थ्री डाइस करता है। If A throws fourteen, find the chance of throwing a higher number. मतलब कि ए जो है, ए ने तीन डाइस था, तीनों डाइस को थ्रो करा और ए के तीनों डाइस का जो रिजल्ट का सम आया वो आया रिजल्ट इसका फोर्टीन। तो बी के पास में इसके चांसेस क्या है, प्रोबेबिलिटी क्या है कि बी के पास में फोर्टीन से अबव कोई नंबर आए। तो फोर्टीन से अबव नंबर के लिए बच्चे बी के पास में फिफ्टीन हो सकता है। और फिफ्टीन कैसे क्रिएट होगा? अगर आप फोर का लेके चले तो फोर फाइव नाइन एंड पहले अगर आप थ्री में लेके चलते हैं तो थ्री सिक्स सिक्स वन के साथ में आपका होगा वन सिक्स सिक्स, यहां नहीं होगा। टू के साथ में होगा क्या बच्चे? टू मैक्सिमम ले लो सिक्स एंड सिक्स, आपके पास में होगा क्या? नहीं होगा। एंड थ्री के साथ में होगा क्या? अगर आप थ्री के साथ में फाइव एंड सिक्स लेते हैं तो इलेवन और थ्री फोर्टीन इक्वल ही होता है। अगर सिक्स एंड सिक्स लेते हैं, ठीक है बच्चे, थ्री के साथ में, तो यहां पर आपके कितना बन रहा है? फिफ्टीन बन रहा है। तो बेसिकली अगर इसके कितने ऑर्डर आप बना सकते हैं, तो ये क्या है, थ्री फैक्टोरियल परमुटेशन में सिखाया था और ये दो रिपीट हो रहा है अपॉन में टू फैक्टोरियल, तो थ्री वे हैं इसको, थ्री वेज हैं यहां पर जो कि आपका फिफ्टीन रिजल्ट प्रोड्यूस कर देगा। क्लियर है, समझ में आया? परमुटेशन में क्या यूज था? लास्ट क्लास में परमुटेशन सिखाया था आपको, इसलिए सिखाया था। छोटे छोटे क्वेश्चन आ जाते हैं बिना किसी थ्योरम से। सिक्सटीन कैसे पॉसिबल है भाई? थ्री में तो मैक्सिमम आप फिफ्टीन ही क्रिएट कर सकते हो। फोर के साथ में फोर फाइव नाइन और नाइन और सिक्स फिफ्टीन, हाँ फिफ्टीन देखते हैं और कहाँ क्रिएट हो सकता है। फोर के साथ में बच्चे four five nine and six, यहां भी हो सकता है। इसके कितने वे हैं बच्चे फिफ्टीन क्रिएट होने के? थ्री फैक्टोरियल, कुछ रिपीट नहीं हो रहा है, इसका मतलब three into two, six ways है यहां पे फिफ्टीन के। एंड सिक्सटीन के बात करते हैं, फोर फिफ्टीन के और कितने वे हैं? This one आपके पास में फाइव फाइव, क्लियर है बच्चे? जहां पे भी फिफ्टीन प्रोड्यूस होगा तो यहां पे कितने वे हैं? वन वे है। अब यहां पे मैंने परमुटेशन क्यों नहीं लगाया? क्योंकि तीनों चीज एक ही है। अगर यहाँ पे मैं कॉम्बिनेशन, क्योंकि कोई भी आ जाए इसमें तीनों में से, चाहे फाइव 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 या ये लास्ट वाले फाइव बीच वाला फाइव, तो यहाँ कॉम्बिनेशन आप लगा सकते थे। ठीक है बच्चे, कि कितने आपके पास में वे हैं फाइव के, फिफ्टीन के सिलेक्शन के, इस ऑर्डर के सिलेक्शन के, तो आपके पास है वन वे। अदरवाइज आप करोगे तो थ्री फैक्टोरियल अपॉन में थ्री, तो वन ही आएगा आपका, क्यों तीन बार रिपीट हुआ है। फिफ्टीन और कैसे क्रिएट होगा? क्या फिफ्टीन और कैसे भी क्रिएट हो सकता है? देखो जरा, फाइव फोर सिक्स वो तो हो गया, उसके वे तो ले लिया मैंने। अब उसके बाद सिक्स फोर फाइव वो वे वहीं पे आ चुका है, ये इतने वे हैं। तो फिफ्टीन के क्रिएट होने के सिक्स नाइन टेन वेज हैं जिससे कि फिफ्टीन क्रिएट हो जाए। एंड हायर देन फोर्टीन तो एक सिक्सटीन भी होता है। सिक्सटीन के क्या चांसेस हैं? तो फोर में नहीं हो सकता, six six twelve and four, हाँ ठीक है, फोर में सिक्स एंड सिक्स, तो कितने वे हो गए? थ्री फैक्टोरियल अपॉन में टू, तो आपके पास में थ्री वे यहां पर है। और सिक्सटीन क्रिएट होने के चांसेस क्या हैं? फाइव फाइव सिक्स, तो three factorial upon two factorial, two ways यहां पे है। क्लियर है बच्चे? एंड सिक्सटीन और कैसे क्रिएट हो सकता है आपका? Six six and four, sixteen कैसे क्रिएट हो सकता है वो सोचो ना आप उन नंबरों में से। सिक्स सिक्स फोर, तो यहां पर भी आपके पास में three factorial upon two factorial, तो टू। और सिक्सटीन कैसे क्रिएट हो सकता है?
ये हो गए थ्री वे, तो यहाँ पे कितने वे हो गए, फाइव सेवनटीन वे। और बताओ बच्चे सेवनटीन कैसे क्रिएट हो सकता है? सेवनटीन आपके पास में नंबर ले लो कोई भी, फाइव सिक्स इलेवन, और सेवनटीन बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, सिक्स। यहाँ पे कितने वे हो जाएंगे इसके, थ्री फैक्टोरियल अपॉन में रिपीट हो गए टू, थ्री वे हो गए। सेवनटीन और कैसे क्रिएट कर सकते हो आप, और कोई वे है आपके पास में? नहीं, और कोई वे आपके पास में नहीं। अगर आप five five ten and six sixteen ही कर सकते हो, नहीं है। एटीन के कितने वे हैं आपको, एटीन क्रिएट कर दो, eighteen six six and six यही वे हैं, और एटीन आएगा नहीं आपका, तो ये वन वे है। तो टोटल कितने आपके पास में पॉसिबिलिटीज़ है कि आपका रिजल्ट मोर देन फोर्टीन आए। तो आपके पास में favourable outcome, favourable outcomes, favourable outcomes क्या आपके पास में बच्चे? मैं रिपीट कर रहा हूँ, परमुटेशन को समझना जरूरी है। परमुटेशन बेसिकली क्या है, तो अगर आप सोच रहे हो कि फिफ्टीन ऐसे आ जाएगा, बट इसको और आने के अलग अलग चांसेस है ना इसके, तो उसको कैसे निकालेंगे, कितने ऑर्डर में, लाइक थ्री सिक्स सिक्स ये हो गया, लाइक सिक्स सिक्स थ्री ये हो गया, लाइक सिक्स थ्री सिक्स, तो ऐसे कितने वेज हैं, तो वो कैसे परमुटेशन में आपको पता लगता है। सो कितने वे में आप अरेंज कर सकते हो। फेवरेबल आउटकम कितना हो गया, पहले कितना आया आपका टेन वेज वहां आया, उसके बाद थ्री वेज यहाँ आया, टू वेज यहाँ आया और थ्री वे यहाँ आया, तो कितना हुआ सिक्स और टू एट वे। यहाँ हो गया आपके पास में आठ तरीके, वहाँ पे आपके पास में तीन तरीके, यहाँ पर आपके पास में एक तरीके, तो आपके पास में eighteen nineteen twenty two ways हो गए आपके पास में मोर देन फोर्टीन रिजल्ट आने के। And total outcomes six into six into six, two hundred and sixteen, and probability is higher than fourteen, twenty-two upon two hundred sixteen, eleven. Clear है बच्चे, ये इसकी क्या है, प्रोबेबिलिटी है।
बच्चे देखिएगा, एक थोड़ा सा इसमें मैंने सुधार किया है कि एक तो सबसे पहले आपके पास में आ, मैंने एक ले लिया था यहाँ पर six four six I think, तो ये ऑलरेडी मैं यहाँ पर दो सिक्स एक फोर ले चुका हूँ, इसके पॉसिबल ऑर्डर ले चुका हूँ, तो उसको दोबारा लेने की जरूरत नहीं थी, तो मैंने उसको मिटा दिया। दूसरा, इसका आंसर थ्री होगा, टू नहीं होगा, क्योंकि ये इसको कितने थ्री फैक्टोरियल बाई टू तो थ्री होगा, तो इसके सिक्स पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो आपके six three and one, six three and one, twenty possibilities हो गए, twenty by two hundred and sixteen, ये इसका आंसर। ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेशन मिस्टेक थी, वो ठीक कर दिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Hello, three coins are tossed simultaneously, find the probability of the obtain no heads. अगर तीन कॉइन अगर आप करते हो तो आपको पता है एट टोटल पॉसिबिलिटीज है, और एट तो लिख सकते हो आप इसमें, head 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 tail, head tail head, tail head head. Clear है बच्चे? अब टेल टेल से शुरू करते हैं, टेल टेल, अब एक हेड, अब tail head tail head tail tail. ठीक है बच्चे, ये टोटल कितनी पॉसिबिलिटीज हैं इसके? टोटल इसके एट पॉसिबिलिटीज है। ठीक है, ऐसे लिख लिया करो इसको, एक टेल कर दो, उसके बाद इसको शिफ्ट करते जाओ, शिफ्ट करते जाओ, और यहाँ पर तीनों टेल, फिर इसका एक हेड, शिफ्ट करते जाओ, आगे शिफ्ट करते जाओ, तो आपको आठों पॉसिबिलिटीज आप आसानी से लिख पाओगे, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। तो three coins are toss and simultaneously find the probability of the obtaining no heads. No head मतलब कि कहीं पर भी हेड आए ही नहीं, तो वो सिर्फ और सिर्फ ये है आपका, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ नो हेड्स। तो आपके पास में फॉर्मूला जो अप्लाई होगा वही favourable outcomes, favourable outcomes upon total outcomes. तो probability of no heads, favourable outcome क्या है वन, टोटल आउटकम कितना है एट, तो वन अपॉन एट इसका आंसर है फर्स्ट का। And second exactly one head, exactly सिर्फ वन हेड हो, तो आपके पास में this one exactly one head. Clear है बच्चे? तो इसका आंसर है probability is exactly one head, तो वन हेड का मतलब ये हो गया three by eight. And third, third में बच्चे हैं एग्जैक्टली टू हेड, तो एग्जैक्टली टू हेड कहाँ है? This one, this one, तो probability of exactly two head, ये तो आसान सवाल था बच्चे आपका। तो कितने हैं आपके पास में? Three upon eight. At least two head, fourth probability of at least two head, कम से कम दो हेड होने चाहिए, दो से ज़्यादा भी चलेगा, एटलीस्ट टू हेड। मैं बोलूँ भैया इस क्लासरूम में सारे बच्चे खड़े हो जाएं, इस पर कम से कम पाँच रुपए है, तो सौ रुपये वाले भी खड़े होंगे, जाहिर सी बात है। इससे अब एटलीस्ट का मतलब वो और उससे अब अब को बुलाया जा रहा है, तो एटलीस्ट टू हेड। तो एटलीस्ट टू हेड में आपके पास में टू तो चलेगा, टू से ज़्यादा भी हेड चलेंगे, तो थ्री। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपके पास में three and four by eight, one by two. Fifth, at least one head, probability of at least one head. भैया जे के ठकराल से क्वेश्चन कवर हो रहे हैं अब आपके, ठीक है ना। प्रोबेबिलिटी में बच्चा बहुत परेशान होता है, सब कुछ कर लेता है, सब कुछ कर लेता है, सब कुछ करवाया गया, बस प्रोबेबिलिटी में बच्चा हिलता है, तो मैं प्रोबेबिलिटी पे ही फोकस करवा रहा हूं आपको। Probability of at least one head, तो probability of at least one head में अगर आप देखेंगे एटलीस्ट वन हेड, तो एटलीस्ट वन हेड में बच्चे अगर आप देखते हैं तो एक और उससे ज़्यादा कवर होगा। तो एटलीस्ट वन हेड में तो जहां जहां हेड है सबको एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो seven by eight. And all heads, six all heads. तो ऑल सारे के सारे क्या हो आपके हेड्स हो। तो उसके लिए क्या करना है आपने, ऑल हेड्स कितने पे, एक ही वन अपॉन एट। तो ये आपके सिक्स पार्ट का आपका आंसर आ गया।